देखो तो तो छरकमन सुझत है अरे तोरी गोरी भावी के अम्मा बाबुजी की तवियत खराब है उज़ी से मिलने जा रही है बदब बहर तो छीक है दुहारी कल्य भाई मेंकिनाज अमावस है हमरी मानो तो कल सुबह चले जाना रात का मामना है पर रास्ते में वो जंगल भी आता है, और सुना है, यह मावस की रख, उन तो वो स्वैलो की सक्ती काफी बढ़ जाती है, और आज तो आवावस ही है, अरे यहां मेरे मावबाप की जान जा रहे हैं, और तुम दोनों प्रपंच करने में लगे हो, चुप चाप चले चलू नहीं तुम्हें काफी घबरा जाता है, गोरी, हम लोग निकल तो आए हैं, लेकिन अगर उस नास मिटे पुस्तन की बात सच निकली तो, जैसा की वो मन्हूस मारा कह रहा था, है, यह भगवान ना जाने कैसा पती मिला है मुझको, अरे तुम्हें इतना डर लग रहा है, तो अभी वापस च चले जाओ और उस नास मिटे दोस पुस्तन से जाके लिपड़ जाओ, लेकिन मैं तो जाओंगी, गोरी को गुस्से में देख कल्लू कुछ नहीं कहता और चुप चाप चलने लगता है, लेकिन कल्लू को कुछ डराबनी आवाज हैं सुनाई देती है, अरे ते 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 त कुछ नहीं बोलता, वो चलते चलते गोरी के गाउं के पास पहुच जाते हैं, तभी गोरी के माबाप बहार आते हैं, अरे नहीं गोरी बेटा, कुछ नहीं, गोरी सी तभीयत हराफ है, लेकिन ऐसा कुछ खास नहीं है, तभी पिताजी की नजर कल्लू पर पढ़ती है, और कर लो बिटा कैसे हो डरने की आदब रूठी या नहीं कि आज भी रात में डर लगता है अरे क्या पिता जी मैं कहां डरता हूँ मैं अपने गाओ का सबसे बहुतर मर्दू है चलो अभी रास्ते का हाल बता दूगी तो बेज़ती हो जाएगी यहां पर चूहे कहीं के उसके बाद दोनों कमरे में चले रात में अरे गोई डार्लिंग याद है मैं पहनी बार उनसे इसी कमरे में मिला था तो क्या करूँ उसी दिन का अफसोर से मुझे जो तुम जैसा निकमर पखने मा कल्लू उसकी डरावली आवाज सुनकर डर जाता है और सो जाता है रात में सोते समय उसे अपने बेट के पीछे से कुछ डरावली आवाज आ रहा अरे मर गया रे ये कैसी डरावली आवाज है लेकिन इस गोरी को बताऊंगा तो मेरा खोल पी जाएगी ऐसा कहकर कल्लू फिर से सोचाता है और डर की मारे गोरी को कुछ नहीं बताता अगली सुबह वो अपनी सास के पास जाता है अरे ममने रात में मुझे अपने बेट के पीछे से कुछ तरावली आवाज है आ रही थी अरे एक कुछ नहीं बेटा तुम ठग गय थे शायर तुमने निम में कोई भयानक सपना देख लिया होगा फिर उसे रात कल्लू और गोरी सो रहे होते हैं कि तभी कल्लू को वही दरावली आवाज एक फेसे सुनाई देने लगती है और वो जात चाता है वो देखता है कि गोरी वहाँ नहीं है अरे ये रात में गोरी कहा चली गई देख कि ये दरावली आवाज मेरा पीछा नहीं छोड़ रही कल्लू गोरी को यहाँ वहाँ देखता है लेकिन उसे गोरी कहीं नहीं देखती ए भगवान ये रात में गोरी कहा चली गई तभी कल्लू को दुबारा से वही दरावली आवाजन सुनाई देती है और वो बैट के पीछे जाता है इसके आखे डर के मारे फटी रह जाती है गोरी इस चुड़ेल में बदल चुकी होती है अरे कल्लू को दुआरे ये कल्लू कमें से भाग में की कोशिश करता है लेकिन दर्वाजा जोर से बंद हो जाता है तब ही कल्लू का लोकेट बाहर निकल जाता है चुड़ेल बनी गोरी लोकिक देखते ही बेहोश हो जाती है कल्लू उसे उठाकर बैट पर लिटाकर उसे बांग देता है कुछ ते बाद चुड़ेल को होश आता है अरे मुझे जोड़ तो चरहती देखो मैं मरना नहीं चाहता मैं तुम्हें कुछ नहीं करूँगा मुझे जाने दो, मुझे जाने दो मेरे हाथ खोड़े, मेरे हाथ ते खोड़े खोड़े मुझे अगले सुबर गोरी से चुड़ेल का साया हट जाता है और वो फिर से गोरी बन जाती है फिर कल्लू गोरी को सारी बात बताता है एक काम करिये जी आप मुझे उसी जंगल में छोड़ाईए नहीं तो शायद में किसी रात आप की जानना ले लो कैसी बात करती हो गोरी? मैं तुम्हारा पती हूँ पती का फिर्फ अच्छे समय में साथ देने के लिए होते है तुम चलता ना करो हम साथ मिलकर इस समस्या का कुछ ना कुछ उपाए लिकाद लेंगे फिर इसके बात गोरी और कल्लू सारी बात गोरी के माबाप को बताते हैं बात सुने के बात गोरी के पिताजी वाँ बेटा मैं तो ठान्य हो गया तुम्हारी कैसा बेटा पाकी तो मेरी बेटी के इस पुरी समय में उसका कितना साथ दे रहे हूँ वाँ वाँ अरे पिता जी मेरी वाँ वाँ में समय मत बर्बात करो बल्कि ये बताओ गोरी को ठीक कैसे करना है पैको युपाए बेटा इक उपाए तुम कान धर लाओ गोरी के पिता जी कल्लु के कान में कुछ बोलते हैं उधर रात फिर से हो जाती है ये जी मैं तुमसे फिर कह रही हूँ तुम यहान से चले जाओ सही मैं तुमारी जान ला ले लो यह चुड़ेल फिर से हावी हो जाएगे मुझ पर कुप करो और मैं जो कर रहा हूं करने दो तभी कल्लो एक रस्पी लाता है और उसे एक बैट से बांग देता है फिर जैसे ही रात होने लगती है गोरी चुरेल बनने लगती है और वो दरावनी आवाजे निकालने लगती है तभी गोरी के पिता जी बहां आ जाते हैं वाह रापाज पिता वाह बस अब इस गोरी को मंदर तक ले चाला है बस उसके बाद तो सारा ताओ बजरेंग पली ली कर देंगे उसके बाद गोरी के पिता जी और कल्लू बन्धी हुई चुडेल को उठा लेते हैं और हनुमान जी के मंदर ले कर जाते हैं हनुमान जी को देखकर चुडेल खरना जाते हैं अरे मैं आज मितो ये मुझे कहाने है मुझे छोड़ दू लेकिन तभी कल्लू एक और रस्ती लाता है और उसके गोरी और बजरन बनी को बांग देता है चुड़ दो मुझे ये लिदू चुड़ दो मुझे रुग जा एका मत कर रुग जा दुश्ट लेकिन कल्लू उसकी एक बात नहीं सुनता और रसी बांते है रसी के बांते ही चुड़ेल का शरीर जलने लगता है और गोरी का शरीर वापस आने लगता है चुड़ दो मत करो ठोड़े ये देड में चुड़ेल पूरी तरह जल जाती है और गोरी का शरीर चुड़ेल से मुख्थ हो जाता है अचाओ, झालो में टीकोग गा, बड़की प्टाचिट प्टाचिड़ स्टाचियों